पिछले दो साल से कोरोना की वजह से दीपोत्सव दिवाली नहीं मनाई गई थी, मगर इस साल कोरोना का प्रभाव कम होते ही दीपावली की खरीदारी के लिए शहर के बाजार क्षेत्र में ग्राहकों की भारी भीड़ खरीदारी के लिए बाजारों में दिखाई दी।
जहां दीपावली के अवसर पर किसान, नौकरदार, मजदूर सभी क्षेत्र कार्यरत लोगों ने इस साल की दिवाली बड़े ही धूमधाम से मनाई, जहां बाजारों में खरीदारी के लिए ग्राहकों की भीड़ देखते ही बनती थी। मिष्ठान हो या वस्त्र परिधान की दुकान या अन्य खरीदारी के लिए लोगों ने जमकर खरीदारी की। साथ ही छोटे बड़े नन्हे बच्चों के लिए पटाखे, मिठाई और वस्त्र अन्य चीजें माता पिता उन्हें खरीद कर इस दीपावली अवसर पर नन्हे बच्चों को खुशियां मनाने का अवसर दिया। वहीं बुजुर्ग, महिला, पुरुष इन सभी ने इस दीपावली को बड़ी धूमधाम से मनाते हुए एक दूसरे को दीपावली के शुभ अवसर पर शुभकामनाएं दी। जहां लोगों ने एक दूसरे के घर जाकर मिठाइयां देकर इस दिवाली पर मुंह मीठा किया। किसानों ने भी इस दीपावली के अवसर पर जमकर खरीदारी करते हुए दीप उत्सव बड़े धूमधाम से मनाया। सरकार की ओर से दिवाली के पहले दी गई सहायता राशि की मदद से किसानों की दिवाली भी खुशियों भरी रही। वहीं शाम को सभी घरों पर दीप जलाकर इस दिवाली का स्वागत किया गया। लक्ष्मी पूजन कर सभी को इस दिवाली की शुभकामनाएं देते हुए शहरवासी दिखाई दिए। शाम को पटाखों की आतिशबाजी शहर में दिखाई दी। वहीं शहर के ज्यादातर घरों पर विद्युत रोशनाई की गई थी। हर तरफ खुशियों का माहौल दिखाई दिया, जबकि कोई भी अप्रिय घटना इस अवसर पर नहीं हुई। नन्हे मुन्ने बच्चों ने जमकर इस दिवाली पर खुशियां मनाते हुए एक दूसरे को दीपावली की शुभकामनाएं दी। पारशिवनी से BCN NEWS के लिए संवाददाता रुपेश खंडारे की रिपोर्ट।